हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो पर। तो भाई जैसा कि अब तक आप लोगों को पता लग चुका होगा कि यहाँ पर NBEMS ने ये बता दिया है कि डिप्लोमा फार्मेसी का जो Exit Exam था वो भाई अब कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया है। यानी कि अब कोई नया नोटिस आएगा, कुछ नई नियम और शर्तें आएंगी, तब आ जाकर आपका जो है आगे चल के Exit Exam होगा। अब भाई इस वीडियो में आज आपको बताने वाला हूं, जैसे कि आप पांचवा पॉइंट यहां पर देख पा रहे होगे, लिखा है किसी भी अन्य प्रश्न के लिए कृपया NBEMS के संचार वेब पोर्टल पर लिखें। तो आज भाई देखो, आप लोगों के मन में बहुत सारे सवाल हो सकते हैं, जैसे जिन्होंने अप्लाई किया है वो ये सोच रहे होंगे कि भाई जो हमने पैसे दिए थे फॉर्म भरने के, उनका रिफंड मिलेगा या नहीं मिलेगा, आगे कब नोटिस नया जारी होगा। बहुत सारी बातें देखो आपके मन में हो सकती हैं इस Exit Exam को लेकर, और इसके सारे जवाब कौन देगा भाई, खुद NBEMS ही देगी। तो दोस्तों इस वाली लिंक पर हम क्लिक करेंगे और इनसे कुछ सवाल जवाब करेंगे भाई, और आप लोग भी इनसे पूछ सकते हो जो भी आपकी क्वेरी और क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलो हम इस लिंक पर क्लिक करते हैं, और जैसे दोस्तों हम इस लिंक पर क्लिक करते हैं हमारे सामने कुछ इस प्रकार का ये इंटरफेस ओपन होके आता है, ठीक है। अब आप चाहें तो इसे पढ़ लेना, चाहे तो मत पढ़ना, ठीक है। मैं सीधे कंटिन्यू पर क्लिक कर दे रहा हूँ, उसके बाद आगे बढ़ जाऊँगा। उसके बाद देखो अगर आपने पहले कोई क्वेश्चन वगैरह पूछ रखा है तो यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी या फिर आपको एक क्वेरी रेफरेंस नंबर मिला होगा, उसको यहाँ पर फिल करके सर्च कर देना, तो आपका जो भी क्वेरी वगैरह होगा वो यहाँ पर लिख के आ जाएगा और उसका स्टेटस क्या है वो आप यहाँ पर देख पाओगे। फिलहाल तो दोस्तों मैंने पूछ रखे हैं कुछ सवाल, उसकी बात हम बाद में करेंगे। अब हम एक नया प्रश्न देखते हैं, ठीक है। तो कैसे आप पूछ सकते हो यहाँ पर वो मैं बता दूँ। देखो सबसे पहले तो यहाँ पर पूछा है कि अपना नया प्रश्न, शिकायत या प्रतिक्रिया दर्ज करें, submit your fresh query, grievance या फीडबैक, ठीक है। तो हम क्या करते हैं भाई, यहाँ पर डिपार्टमेंट को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हम जो है भाई पूछना चाह रहे हैं डिपार्टमेंट ऑफ एग्जामिनेशंस कंडक्ट, ठीक, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा जो कैप्चा है भाई वो फिल कर देते हैं। उसके बाद आवेदक का ईमेल आईडी यहाँ पर पूछ रखा है, तो भाई आवेदक का ईमेल आईडी मतलब हमारी ईमेल आईडी, तो हमको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी फिल कर देनी है। तो भाई मैं भी अपनी ईमेल आईडी कोई फिल कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पर click here to verify your email ID पर क्लिक कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और भाई मेरे इस ईमेल पे एक ओटीपी आया होगा और वो ओटीपी जो है मुझे इस पर एंटर करना होगा, यानी मुझे यहाँ पर लिखना होगा। अब वो जो ओटीपी है आप अपनी मेल में जाकर चेक करना, आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों हमारा जो ओटीपी है वो है सैंतालीस पचास बयासी, ठीक है। इसको हम सबमिट कर दे रहे हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमने कर दिया सबमिट। अब भाई यहाँ पर लिख के आ जाएगी आगे की प्रोसेस, यानी कि हमारी जो मेल है वो अब वेरीफाई हो चुकी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर शिकायत का संबंध लिख देते हैं। यहाँ पर पूछा है कि आप क्वेरी जो पूछ रहे हैं वो किससे रिलेटेड है, तो भाई सिलेक्ट ऑप्शन वन में मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर भाई मुझे पूछना है, यहाँ पर diploma in pharmacy exit exam पर क्लिक कर दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सिलेक्ट ऑप्शन टू, किसके बारे में आप पूछना चाह रहे हो, एडमिट कार्ड के बारे में, refund of fees, schedule of examination, score card, status, या बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। अब मैं चाहता हूँ रिफंड ऑफ फी के बारे में पूछना, तो मैं रिफंड ऑफ फी क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपने ऊपर चुने गए परीक्षा के लिए पहले से आवेदन किया हुआ है या उपरोक्त परीक्षा में उपस्थित हो चुके हैं। तो भाई मैंने ना तो अप्लाई किया है ना मैं यहाँ पर कभी बैठा हूँ इस पेपर में, भाई मैं कर दूंगा नो। अगर दोस्तों आपने फॉर्म वगैरह भरा है, आवेदन करा है तो यस करना, ठीक है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर नो इसलिए करा है, देखो मेरे पास कोई एंटर एप्लीकेशन आईडी नंबर नहीं है, ना मेरे पास कोई रोल नंबर है, इसीलिए अब ये सब चीज़ें मैं करूँगा तो मुझे ये सब फिल करने की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो लिखा है not applicable if you have chosen no above, ठीक है। चलो हम इसको अब छोड़ दे रहे हैं। आवेदक का नाम, नाम भाई देना है, जैसे कि मैं अपना नाम दे दे रहा हूँ यहाँ पर अक्षय कुमार, ठीक है, मेरा नाम है। अब यहाँ पर मैं अपना एड्रेस वगैरह भी दे दे रहा हूँ, कुछ भी मैंने दे दिया अपना एड्रेस। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है, ठीक है। जैसे कि मैं अपना मोबाइल नंबर भी दे दे रहा हूँ यहाँ पर चौहत्तर ऐसा करके, ठीक है। यहाँ पर एक बॉक्स देख रहे हो जिसमें क्वेरी, ग्रेवियंस, फीडबैक वगैरह लिखा है, इसमें आप अपनी बात लिख सकते हो। हज़ार कैरेक्टर से ज़्यादा लंबी आपका क्वेश्चन या आपकी बात नहीं होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपकी जो भी क्वेरी हो वो आप यहाँ पर फिल कर देना। अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट लगाना चाहो तो आप अटैच डॉक्यूमेंट कर देना, अदरवाइज आप सबमिट योर क्वेरी पे सीधे सीधे क्लिक कर देना, ठीक है। अब जैसे दोस्तों अपनी, जैसे मैं क्वेरी लिखना चाहूँ लिख सकता हूँ, आप लिख देना, मैंने पहले से लिखी हुई है वो मैं आपको अभी दिखा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबमिट योर क्वेरी पे करोगे, उसके बाद दोस्तों आपकी मेल पर जो है वो कुछ इस प्रकार के यहाँ पर आपके पास मैसेज आए होंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आपकी मेल पर कुछ इस तरीके के देखो यहाँ पर मेल आएगा कि N B E M S communication web portal status of query complaint regarding. अब भाई मैंने जो कंप्लेंट अपनी यानी जो हमने इनसे पूछे थे सवाल, उसका स्टेटस अब चेक कर लेते हैं क्या है। तो यहाँ पर भाई मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जो मेरा स्टेटस है वो ये रहा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर भाई मैंने इनसे ये पूछा से कि भाई जो भी यहाँ पर आपने Exit Exam का नोटिस कल दिया था उसमें हमने भाई पढ़ा कि पोस्टपोन्ड हो गया Exit Exam, तो उसका भाई फीस का क्या सीन है, हमें रिफंड मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, या आगे कभी आप उसी में से काट लोगे। तो भाई यहाँ पर ये रहा मेरी क्वेरी और अभी तक यहाँ पर NBEMS का कोई भी रिस्पॉन्स यहाँ पर नहीं आया। अब कोई रिप्लाई आएगा तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और या तो आपके मेल पर भी मैसेज आ जाएगा कि हाँ भाई NBEMS ने आपको जवाब दे दिया है। बाकी दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हो लिखा है applicants query complaint feedback reply from NBE। यहाँ पर हो सकता है वो आपको अटैचमेंट में कोई डॉक्यूमेंट वगैरह दे दें, रिप्लाई डेट देंगे, रिप्लाई वगैरह ये सारा कुछ यहाँ पर दे देंगे। बाकी आपको मेल में लिंक मिल जाएगी आपको, वहाँ से आप डायरेक्ट अपना स्टेटस और अपना क्वेरी का जो क्वेश्चन पूछा है वो आप यहाँ पर देख पाओगे। यही रहा दोस्तों आज की वीडियो में, आपको जो भी क्वेश्चन पूछने हैं आप पूछ सकते हो NBEMS से, वो सारे आपको रिप्लाई देंगे। यही रहा आज की वीडियो में, बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।